आज की हमारी रेसिपी होगी ब्रेड पकौड़ा। इसे कैसे बनाएं और क्या है इसकी टिप्स एंड ट्रिक्स, आपको वीडियो में सब कुछ बताने वाले हैं। बहुत ही आसान रेसिपी है, इसे कोई भी बना सकता है अपने घर पर। और बरसात का सीज़न चल रहा है तो आप इसे घर पे बनाएं और इन्जॉय करें। तो वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो ये हमने जो आलू है उसे उबाल लिया है, उसे क्रश कर लिया है और उसके साथ ले रहे हैं यहाँ पे प्याज। प्याज को बहुत ही बारीक काटे आप। और साथ में ये हो गया हमारा हरा धनिया। और जो उसके अंदर सामग्री पड़ रही है उसे आप बहुत ही बारीक काटें ताकि आपको जो ब्रेड के अंदर से फिलिंग करने पे आपको दिक्कत ना हो। हमने ग्रीन चिली भी ऐड कर दी है। और ये हुआ भुना हुआ जीरा पाउडर, आप इसे घर पे बना सकते हैं। साथ में ये है थोड़ा गरम मसाला और इसके साथ ऐड कर रहे हैं chilli powder, red chilli powder है तीखेपन के लिए। और साथ में थोड़ा आप स्वाद अनुसार सॉल्ट को यूज़ कर रहे हैं, नमक। अब इस सभी को आपको मिला लेना है। आपको हाथ से अच्छा लगता हो तो हाथ से, या तो आप चम्मच से इसे अच्छे से मिला लें ताकि सभी मसाले एकदम समान तरीके से आपस में मिल जाए। देखिए इस प्रकार से आप इस चाहे तो इस जो मसाला है इसे भून भी सकते हैं। हम इसे भून नहीं रहे, आप चाहे इसे फ्राई भी कर सकते हैं, उसके बाद इसे ऐड करें। ये हो गया बेसन। तो आप बेसन को ऐसे अलग से निकाल रहे हैं और धीमे धीमे करके बेसन को ऐड करें ताकि जो इसके अंदर जो दाने पड़ जाते हैं वो ना हो। ये सबसे पहले आ गया हींग, ये आ गया आपका जो अजवाइन होता है जिससे आपको गैस की प्रॉब्लम नहीं होगी। और ये आ गया नमक और थोड़ा चिली और थोड़ा सा धनिया। तो इससे जो होगा इसका बैटर भी अच्छा लगेगा आपको। इन सबको अच्छे से पहले मिला लें, उसके बाद पानी को ऐड करें ताकि जो ये सब हमने सामान डाली है वो अच्छे से बेसन में मिल जाए। उसके बाद आपको पानी डालना है और पानी आपको धीमे धीमे करके डालना है ताकि जो आपको एक उसकी मात्रा होती है पानी की वो बनी रहे और आपका जो बेसन है ज़्यादा गीला ना हो। इसे अच्छे से आपको फेंट लेना है ताकि एक भी दाना ना बचे इसके अंदर। देखिए इस प्रकार से थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन आप इसे अच्छे से घुमा घुमा के करेंगे तो हो जाएगा। और ये आपकी ब्रेड आपका अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। और देखिए इस प्रकार से इसे फैला दें और फैलाने में जो काम है बहुत ही सावधानी से करें ताकि ब्रेड बहुत ही नरम होती है तो दब सकती है ज़्यादा। अब इसे बीच में से चाहे तो कट कर लें या तो आप पूरा चाहें तो पूरा भी इसे फ्राई कर सकते हैं बेसन लगा के। इसे बीच में से कट कर लेंगे तो अच्छा दिखेगा और अच्छा लगेगा देखने में भी और खाने में भी। तो देखिए इस प्रकार से इसे जस्ट सैंडविच जैसे बनाते उसे बीच में से कट कर लेना है। देखिए ये रेडी हो चुका है सब। अब इसे फ्राई करेंगे। सबसे पहले हमारा बेसन भी रेडी हो चुका है और ऑयल गर्म हो रहा है। सबसे पहले इसे बेसन में डिप करें अच्छे से ताकि इसके चारों तरफ बेसन लग जाए। और ये देखिए इस प्रकार से। और इसे फिर आपको ऐड कर देना है ऑयल में। आपका ऑयल गर्म होना चाहिए।
नहीं तो ये जो आपका ब्रेड पकौड़ा है जो तेल ज़्यादा शोषित कर लेगा अपने अंदर, एब्जॉर्ब कर लेगा। तो इसके लिए आपको तेल को बहुत गर्म रखना है। उसके बाद आपको धीमे कर देना है, लेकिन उतना भी धीमे नहीं करना है, नहीं तो जो आपका ब्रेड पकौड़ा जब कहते हैं ऑयली हो गया ज़्यादा तो वो इस प्रकार से ऑयली हो जाएगा। देखिए रेडी हो चुका है, इसे निकाल रहे हैं। और इसे ऐसे किचन टॉवल या किचन पेपर जो होता है आता है उस पर निकालें तो जो बाकी का ऑयल है वो ऑब्जर्व कर लेगा और आपका जो ब्रेड पकौड़ा है बिल्कुल ऑयली नहीं बनेगा। इसे हमने निकाल लिया है, अब इसे सर्व कर लेते हैं। और बरसात के समय इसे खाना बहुत ही अच्छा लगता है, तो आप इसे ज़रूर घर पे बनाएं। और आपका रेसिपी कैसी बनी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसी नई रेसिपी के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।